Hello students, welcome to my channel Commerce Notes. अब हम क्वेश्चन नंबर टेन करने जा रहे हैं IT application in commerce का। जैसे कि आपको पता है कि हमने IT application in commerce M.Com first semester का जो ये सब्जेक्ट है इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर सीरीज़ को स्टार्ट किया था। हमने ऑलरेडी नाइन क्वेश्चंस को किया है जो प्रीवियस ईयर बेस्ड है और बार बार रिपीट होते हैं हमारे एग्जाम में और आने के चांसेस भी ज़्यादा रहते हैं। हमने उन वीडियोस में देखा था कि अगर ये क्वेश्चंस हमें अगेन आ जाएं तो कैसे उसे रिप्रेजेंट करना है अच्छे मार्क्स के लिए और उसको समझा था अच्छे से, ठीक है। तो अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और उस प्लेलिस्ट को देखें चैनल में जाके और उनको ज़रूर देखिएगा। उसके बाद ही यहाँ पे क्या है इस video को देखिएगा, क्योंकि हमने क्या है इंपॉर्टेंट के बेसिस पे क्या है क्वेश्चन आंसर्स को स्टार्ट किया था। ये पीडीएफ हमारे टेलीग्राम लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन होगा, उसको ज्वाइन कर लेना क्योंकि ये वहाँ पे सेंड हो जाती है लेक्चर के बाद। तो अब हम बिना किसी देरी के इस क्वेश्चन को करेंगे। ये हमारा M.Com फर्स्ट सेमेस्टर का सब्जेक्ट जो IT application in commerce है उसके क्वेश्चन आंसर्स हैं, जो कि ये क्वेश्चन नंबर टेन है, ऑलरेडी नाइन है, आप उसको एक बार देख लीजिएगा और प्लेलिस्ट को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का question, which is tenth question, what are the key factors determining the designing of a strong business model? तो कौन-कौन से ऐसे बेसिकली की फैक्टर्स हैं जो डिटरमाइन करते हैं कि कैसे डिज़ाइन किया जाए एक स्ट्रॉन्ग BusinessModel को, ठीक है। How can a business model be evaluate for its strategic success? तो कैसे एक BusinessModel को इवेल्युएट किया जाता है उसकी स्ट्रेटेजिक सक्सेस के लिए, ठीक है। तो ये बेसिकली हमारा यूनिट वन से सिक्सटीन मार्क्स का क्वेश्चन आता है, ठीक है। हमने जो यूनिट वन है वो तो बहुत ही अच्छी तरीके से कर लिया, क्योंकि आपको किसी एक यूनिट से दो क्वेश्चन को करना ही करना होता है। तो हमने यूनिट वन के बहुत सारे क्वेश्चंस किए हैं, यूनिट टू के भी किए हैं हमने इंपॉर्टेंट में, यूनिट थ्री के भी किए हैं और फोर के भी किए हैं, ठीक है। तो आप उनको ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि अगर आप ये देख लोगे ना तो अगर इन ये आए फिर आप बहुत अच्छे से कर लोगे, ठीक है। तो क्या बोल रहे हैं कि भाई डिज़ाइन करना है अगर हमने स्ट्रॉन्ग BusinessModel को तो बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है, कि वो ऐसा हो कि वो सक्सेस और सस्टेनेबिलिटी हमारी बिजनेस की बनाए रखे। तो बहुत सारे की फैक्टर्स होते हैं जो कंट्रीब्यूट करते हैं कि एक BusinessModel कितना इफेक्टिव होगा, और वो क्या है, and evaluate its success, strategic success involving assessing its alignment with the business goal and its ability to generate value. तो बोल रहे हैं कि देखो भाई बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं जो कि बताते हैं या फिर जो क्या है हमको ये बताते हैं कि कैसे हमारा जो एक BusinessModel है वो स्ट्रांग होगा, ठीक है, और कैसे क्या है वो बिजनेस को उसकी स्ट्रेटेजिक सक्सेस तक लेके जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अब हम। तो फैक्टर्स बेसिकली हमें यहाँ पे पढ़ने हैं कि की फैक्टर्स क्या है इन डिजाइनिंग जो कि हमें देखने हैं जब हम डिजाइन कर रहे हैं एक स्ट्रॉन्ग BusinessModel को। तो सबसे पहले क्या है वैल्यू प्रोपोर्शन, कह रहे हैं फैक्टर क्या है इसमें, clearly define and articulate the value of business provide to customer. पहले तो हमें क्लियरली डिफाइन होना चाहिए कि जो बिजनेस ने क्या वैल्यू प्रोवाइड करनी है अपने कस्टमर को। वाई, वाई इट मैटर्स, क्यों ये इंपॉर्टेंट है, because a compelling value proposition addresses customer need. क्योंकि अगर आप पहले से जानोगे तो आप और अच्छे से क्या है कस्टमर की नीड्स को क्या कर सकते हो, एड्रेस कर सकते हो, अपने बिजनेस को डिफ्रेंशिएट कर सकते हो अपने कस्टमर से, ठीक है। तो बेसिकली आप अपने BusinessModel को क्या कर रहे हो, डिजाइन कर रहे हो, वो आपको स्ट्रॉन्ग करना है। तो क्या क्या चीज़ें देखनी है, कौन कौन से फैक्टर आपको इंपैक्ट करेंगे। तो पहला फैक्टर क्या है, वैल्यू प्रोपोजिशन। आपको ये देखना है कि मुझे अपने कस्टमर को कैसी वैल्यू देनी है और आपको हटके देनी है। क्यों? क्योंकि अगर आपने वैल्यू प्रोपोजिशन किया तो आपको ये पता लग जाएगा कि कॉम्पिटिटिव एडवांटेज कैसे लूँ मैं, अपने कस्टमर को हटके क्या दूँ मैं, ठीक है।
नेक्स्ट है हमारा कस्टमर का सेगमेंटेशन करना। आइडेंटिफाई करो, अंडरस्टैंड करो कि आपकी टारगेट ऑडियंस क्या है, टारगेट कस्टमर सेगमेंट क्या है, ठीक है। अभी क्यों ज़रूरी है? बिकॉज यहाँ पे आप उनको फोकस करके प्रोडक्ट और सर्विसेज को बना सकते हो अपने स्पेसिफिक कस्टमर को, ताकि इन्हांस कर सको कस्टमर की सेटिस्फेक्शन और लॉयल्टी, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा रिवेन्यू स्ट्रीम्स। इसमें क्या होता है, हम डिटरमाइन करेंगे कि कितना बिजनेस ने क्या है हमारा अर्न करना है कस्टमर से। ये इंपॉर्टेंट क्यों होता है? क्योंकि अगर diversified and sustainable revenue model क्या है, इसेंशियल होता है कंपनी की फाइनेंशियल स्टेबिलिटी को बनाए रखने के लिए। फिर है कॉस्ट स्ट्रक्चर। यहाँ पे हमें देखना होता है कि कितनी कॉस्ट एसोसिएटेड है, ठीक है, जो हमने क्या है वैल्यू को डिलीवर करना है अपने कस्टमर को, उसमें हमारी कितनी कॉस्ट लगेगी, ये भी हमको जानना पड़ता है, ठीक है। ये क्यों ज़रूरी है? क्योंकि एफिशिएंट कॉस्ट मैनेजमेंट क्या है, इंश्योर करता है कि आपकी प्रॉफिटेबिलिटी और कॉम्पिटिटिवनेस क्या है लंबे समय तक बना रहेगा। नेक्स्ट है हमारा channel and distribution. Define the product services will reach customer. ये बताता है कि कैसे हमारा जो प्रोडक्ट है वो कस्टमर तक पहुंचेगा, क्योंकि अगर ये इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि अगर इफेक्टिव डिस्ट्रीब्यूशन चैनल होगा तो कहीं ना कहीं हम डिलीवरी जल्दी से जल्दी कर पाएंगे अपने प्रोडक्ट और सर्विसेज के अपने कस्टमर्स को, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा की रिसोर्सेज। आइडेंटिफाई करना होता है कि हमारे मेन रिसोर्सेज क्या है, क्या एसेट है हमारे, क्या स्किल्स रिक्वायर्ड है, कैसी पार्टनरशिप रिक्वायर्ड है हमारे बिजनेस के ऑपरेशन में। वाई इट इज मैटर, क्यों ज़रूरी है, ये इंश्योर करता है ये कि जो बिजनेस है उसके पास नेसेसरी रिसोर्सेज हैं, क्या वो डिलीवर कर सकते हैं अपने कस्टमर्स को प्रोडक्ट और सर्विसेज को। फिर है की एक्टिविटी। हमें क्या है कोर एक्टिविटीज़ को देखना पड़ेगा अपनी बिजनेस की। क्यों इंपॉर्टेंट है? बिकॉज क्या है हम उस पर फोकस करके क्या है अपने प्रोडक्ट को और कॉम्पिटिटिव एडवांटेज बना सकते हैं। देन है पार्टनरशिप एंड अलायंस। आइडेंटिफाई करो एक्सटर्नल रिलेशनशिप और ये देखो कि क्या कॉन्ट्रीब्यूट करते हैं वो आपके BusinessModel में। क्यों इंपॉर्टेंट है? बिकॉज स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप होना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि इन्हांस करती है कंपनी की कैपेबिलिटीज़ को और एक्सटैंड करती है मार्केट में रीच, ठीक है। फिर है हमारा evaluation criteria for strategic success. पहले हमने क्या पढ़ा, फैक्टर्स जो जो इंपैक्ट करते हैं। अब हम देखेंगे कि कैसे इवैल्यूएशन क्राइटेरिया है स्ट्रैटेजिक सक्सेस का, कि एक जो BusinessModel है वो क्या अच्छा है, अच्छा है तो क्या वो स्ट्रैटेजिक सक्सेस दे रहा है कंपनी को, कैसे इवैल्यूएट करेंगे हम। तो सबसे पहले अलाइनमेंट विद गोल। अगर वो जो हमारा BusinessModel है वो अलाइंड है बिजनेस के गोल से तो वो अच्छा होगा। तो असेस करो कि कितना अच्छा हमारा BusinessModel है, कितना अच्छा वो ओवरऑल स्ट्रेटेजिक गोल है हमारा, क्या वो ऑब्जेक्टिव ऑर्गेनाइजेशन के फुलफिल कर रहा है नहीं कर रहा है। फिर अडेप्टेबिलिटी, इवेल्युएट करो अपने BusinessModel को, क्या उसके पास एबिलिटी है कि अगर कोई चेंज आ जाए मार्केट में तो और टेक्नोलॉजी में तो वो उसको अडॉप्ट कर ले कि नहीं। देन ए कॉम्पिटिटिव एडवांटेज, डिटरमाइन करो वेदर जो BusinessModel है वो प्रोवाइड कर रहा है एक सस्टेनेबल और कॉम्पिटिटिव एडवांटेज, ठीक है, एज कंपेयर टू अदर। फिर देखते हैं हम फाइनेंशियल परफॉर्मेंस, क्या हमारा जो BusinessModel है उसके एनालाइज करो, क्या उस वो फाइनेंशियली हमें क्या अच्छा परफॉर्म करके दे रहा है, ठीक है, क्या वो हमें रेवेन्यू दे रहा है, ग्रोथ दे रहा है, प्रॉफिटेबिलिटी दे रहा है। फिर कस्टमर सेटिस्फैक्शन, फिर क्या मेजर करो कस्टमर की सेटिस्फैक्शन, ठीक है, फीडबैक लो उनसे कि क्या जो हम वैल्यू डिलीवर कर रहे हैं आपको एज पर योर एक्सपेक्टेशन है कि नहीं है। देन इनोवेशन, असेस करो कि कितना लेवल ऑफ इनोवेशन क्या आपके BusinessModel में है, कंसिडर करो प्रोडक्ट और सर्विसेज कितना ऑफर कर रहा है सामने वाले को, ठीक है। देन है रिस्क मैनेजमेंट, इवेल्युएट करो अपने BusinessModel में कि कितना पोटेंशियल रिस्क है इसके पास, कि मतलब इसकी कितनी एबिलिटी है कि मिटिगेट कर सकता है, हम कितन हमारे अंदर कितनी एबिलिटी कि हम मिटिगेट कर सकते हैं, कम कर सकते हैं रिस्क को, ठीक है। तो क्या रिस्क मैनेजमेंट है।
हमारे BusinessModel में। देन है स्केलेबिलिटी, कंसीडर करो वेदर हमारा जो BusinessModel है वो अलाउ कर रहा है स्केलेबिलिटी को, ठीक है, स्केलेबिलिटी को अनेबल कर रहा है वो बिजनेस को कि वो ग्रो हो, एक्सपैंड हो एफिशिएंटली। देन है सस्टेनेबिलिटी, examine करो कि जो इन्वायरमेंटल और सोशल इंपैक्ट है हमारे BusinessModel का वो क्या है, सस्टेनेबल कंसर्न्स वो ले रहा है, एड्रेस कर रहा है उनको, ठीक है। Then stake holders value, evaluate करो कि जो आपका BusinessModel है वो क्रिएट कर रहा है वैल्यू सारे स्टेक होल्डर्स के लिए, इंक्लूड कस्टमर्स हो गए, एम्प्लॉयज़ हो गए, इन्वेस्टर्स हो गए, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा कॉन्टिन्यूस इंप्रूवमेंट। तो कॉन्टिन्यूस इंप्रूवमेंट में क्या बोल रहे हैं, एक स्ट्रॉन्ग BusinessModel होता है वो स्टैटिक नहीं होता है, वो क्या है कॉन्टिन्यूस इंप्रूवमेंट अपने में लाता रहता है, रेगुलरली रिव्यू करना पड़ता है, अपडेट होता है उसमें BusinessModel में हमारे, और फीडबैक लेना होता है जैसे जैसे मार्केट में चेंज आता है कि हमारा BusinessModel भी अपडेट होता है, ठीक है। स्ट्रैटेजिक कंसिडरेशन के लिए बहुत ज़रूरी है। कॉन्टिन्यूस इंप्रूवमेंट इंश्योर करता है कि जो हमारा मॉडल है वो क्या है, इफेक्टिव है, ठीक है, और आगे तक चलेगा, लॉन्ग टर्म सक्सेस देगा। तो बेसिकली ये हमारा आंसर था। बेसिकली हमने जो क्वेश्चन था ना हमारा, देखिए जरा हमारा क्वेश्चन क्या था, व्हाट आर फैक्टर्स। तो हमें फैक्टर बताने थे कि क्या-क्या फैक्टर देखने हैं अपने बिजनेस को, अपने बिजनेस के मॉडल, मतलब जो आपका बिजनेस है उसका जो BusinessModel है वो जब हम वो करते हैं, ठीक है, डिटरमाइन करते हैं, तो कौन-कौन से फैक्टर्स देखने हैं। फिर हमने वो देखे, उसके बाद हमने देखा कि कैसे इंश्योर करें, कैसे पता लगाएं, कैसे एक्सेस करें कि जो हमारा, अ, BusinessModel है वो हमारे स्ट्रैटेजिक सक्सेस में हेल्प कर रहा है या नहीं कर रहा, तो वो भी हमने देख लिया, ठीक है। तो ये हमारा क्वेश्चन था, उसका आंसर था। होप आपको समझ आया हो, ठीक है। अगर video पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें और प्लेलिस्ट को ज़्यादा से ज़्यादा क्या है शेयर करें। Thank you.